हेलो स्टूडेंट्स, तो बच्चों कल हमारा चैप्टर सेवन कंप्लीट हो गया था। आज हम chapter eight read unique world of living organisms, अनोखे दुनिया के जीवों की दुनिया, यानी सभी जीवों की अपनी अलग अलग रहन सहन होता है। वे अपने रहन सहन के हिसाब से मतलब उनकी कुछ खास विशेषताएं होती हैं जिससे वे उसका उपयोग अपने जीवन में करते हैं। जैसे कि वे अपने भोजन के लिए हर जीव अलग अलग तरीके से तलाशता है। ठीक है। Are several kinds of animals living creature around us. हमारे आसपास में बहुत सारे जीव और पशु रहते हैं। These creature animals have their own special characteristics. इन सब जीवों की अपनी कुछ खास विशेष विशेषताएं यानी विशेषता होती है, कुछ खास विशेषताएं होती हैं। They get their food in different ways and protect themselves. वे अपने भोजन अलग अलग तरीके से प्राप्त करते हैं एंड अपनी रक्षा भी करते हैं। इन डिफरेंट वेज, विभिन्न तरीके से यानी अलग अलग तरीके से। They find out about the availability of food and reach there. वे अपने भोजन के लिए अपनी उपलब्धता के बारे में जानते हैं और वहाँ तक वे पहुँच भी जाते हैं। नेक्स्ट पेज। वाइल मूविंग, गति करते समय, आंट सीक्रेट एन ओडर सब्सटेंस, जब चींटियां हैं वो स्राव करती हैं यानी एक स्थान से छोड़कर अपने मतलब ऑर्डर्स देती हैं, मतलब स्राव करती हैं। So that the ants moving behind follow them और आइडेंटिफाई दी वेज। तो इसी प्रकार एक चींटी के पीछे उसको फॉलोते हुए वे चलती हैं। When an ant bites us then it inject that, जब कोई आंट हमारे शरीर में हमारे शरीर को काटती है तो वह इंजेक्ट करते हुए जहर को हमारी बॉडी में इंजेक्ट कर देती है, यानी हमारी बॉडी में छोड़ देती है। विच कॉजेज पेन, तो हमें दर्द होता है। Gini was going in her neighbourhood with her brother Deepak. Gini है वो अपने भाई के साथ अपने पड़ोस में जा रही थी।
Guinea's foot got hit with a stone. Guinea का पैर है वो एक स्टोन से चोट लग जाती है। She saw that a large group of ants was under her foot. वह देखती है कि उसके पैर के नीचे बहुत सारी चींटियों का ग्रुप था। She got nervous and started running along with her brother. तो वह नर्वस उदास हो जाती है और अपने भाई के साथ दौड़कर दौड़ना स्टार्ट कर देती है। एट हर नेबर्स गेट, जब वह अपने पड़ोस के पड़ोसी के जाती है तो गेट पर पहुंचती है। डॉग वाज टिड टाइड, एक कुत्ता वहाँ पे बंधा हुआ था। Which started barking, वह उन्हें उसे भौंकना शुरू कर देता है। Deepak told her that, Deepak ने कहा that the dog bark at stranger and doesn't let come in. कुत्ता वो भौंकता है जब कोई स्ट्रेंजर जब कोई स्ट्रेंजर होता है तो वो उसको अंदर आने नहीं देता, इसलिए वह बार्क करता है। तो बच्चों आज हम इतना ही चैप्टर रीड करेंगे, बाकी का बचा चैप्टर कल रीड करेंगे। आपको ये चैप्टर यहाँ तक रीड करना है ताकि आपको समझ में आ जाए। सो बाय।